Polytypic species से क्या मुराद है? बहुत सारी स्पीशीज़ ऐसी हैं जिनके अंदर कोई सब स्पीशीज़ मौजूद नहीं होती, लेकिन बहुत सारी स्पीशीज़ ऐसी भी हैं जिनके अंदर दो या दो से ज़्यादा सब स्पीशीज़ मौजूद होती हैं। सब स्पीशीज़ के बारे में हमने पढ़ा कि सब स्पीशीज़ क्या है। सब स्पीशीज़ ऐसी स्पीशीज़ हैं जो कि मॉर्फोलॉजिकली एक दूसरे से डिफरेंट होती हैं, लेकिन ये रिप्रोडक्टिवली एक दूसरे से सेपरेट नहीं हो सकती। ये आपस में एक दूसरे के साथ ब्रीड कर सकते हैं और ये फर्टाइल ऑफस्प्रिंग्स भी पैदा कर सकते हैं। अब a species that contain two or more subspecies is called as polytypic species. कोई भी ऐसी स्पीशीज जिसकी दो या दो से ज्यादा सब स्पीशीज हों उसको हम Polytypic species कहेंगे। लेकिन अगर एक स्पीशीज जो है उसके अंदर कोई सब स्पीशीज नहीं है तो उसको फिर हम मोनोटिपिक स्पीशीज कहेंगे। तो ये डिफरेंस है, दो और दो से ज्यादा सब स्पीशीज अगर किसी स्पीशीज के अंदर मौजूद हैं तो उसको हम Polytypic species कहेंगे, और अगर कोई सब स्पीशीज नहीं है, एक ही सिंगल पॉपुलेशन है, उनके अंदर डिफरेंसेस नहीं है, तो उसको हम मोनोटिपिक स्पीशीज कहेंगे। अब Polytypic species के लिए जो टर्म यूज होती रही है फॉर्मेनक्रीज एंड रोजेनक्रीज, ये वो टर्म्स हैं जो कि Polytypic species के लिए पहले इस्तेमाल होती रही हैं। अब ये ख्याल किया जाता है कि पहले जो स्पीशीज की आइडेंटिफिकेशन होती थी वो मॉर्फोलॉजिकल बेसिस के ऊपर होती थी। पहले हम मॉर्फोलॉजिकल स्पीशीज कॉन्सेप्ट के ऊपर या टाइपोलॉजिकल स्पीशीज कॉन्सेप्ट के ऊपर बिलीव करते थे। इस कॉन्सेप्ट के मुताबिक अगर एक पॉपुलेशन जो है उसके अंदर डिफरेंट सब पॉपुलेशन हैं और उनके अंदर कुछ डिफरेंसेस हैं जो कि मॉर्फोलॉजिकल डिफरेंसेस हैं, तो इन मॉर्फोलॉजिकल डिफरेंसेस की बेस के ऊपर इन स्पीशीज को हम सब स्पीशीज का दर्जा देते थे। लेकिन बाद में ये पता चला, इवन हम उनको सब स्पीशीज की बजाय डिफरेंट स्पीशीज के अंदर रखते थे, क्योंकि इनको हम मार्फो स्पीशीज कहते थे, यानी species on the basis of morphological traits और मॉर्फोलॉजिकल करैक्टर्स। उस वक्त सब स्पीशीज का कॉन्सेप्ट नहीं था, लेकिन बाद में ये मालूम हुआ कि तमाम वो स्पीशीज जो कि मॉर्फोलॉजिकली एक दूसरे से डिफरेंट हैं, ज़रूरी नहीं कि ये रिप्रोडक्टिवली भी एक दूसरे से सेपरेट हों, क्योंकि शुरू में मॉर्फोलॉजिकल स्पीशीज कॉन्सेप्ट के ऊपर हम बिलीव करते थे, लेकिन बाद में जब बायोलॉजिकल स्पीशीज कॉन्सेप्ट आया तो बायोलॉजिकल स्पीशीज कॉन्सेप्ट के मुताबिक एक स्पीशीज के जो मेंबर्स हैं ये रिप्रोडक्टिवली एक दूसरे से आइसोलेटेड होते हैं, ये आपस में ब्रीड कर सकते हैं, ये फर्टाइल ऑफस्प्रिंग्स पैदा कर सकते हैं और ये किसी दूसरी स्पीशीज के मेंबर से रिप्रोडक्टिवली आइसोलेटेड होते हैं। जब हमारे पास ये नई डेफिनेशन आई तो हमें अंदाज़ा हुआ कि वो तमाम स्पीशीज जो कि मॉर्फोलॉजी की बेस के ऊपर हमने बनाई थी वो ज़रूरी नहीं था कि वो रिप्रोडक्टिवली भी एक दूसरे से आइसोलेटेड थी। तो दोबारा से इन स्पीशीज को रिव्यू किया गया और ऐसी तमाम स्पीशीज जो कि एक दूसरे से डिफरेंट तो थी लेकिन वो रिप्रोडक्टिवली एक दूसरे से आइसोलेटेड नहीं थी, उनको स्पीशीज का जो दर्जा था उसको ख़त्म कर दिया गया और उनको सब स्पीशीज का दर्जा दिया गया। तो Polytypic species एक ऐसी स्पीशीज है जिसके अंदर सब स्पीशीज मौजूद हों। अगर एक स्पीशीज के अंदर तमाम मेंबर एक जैसे हैं, उनके अंदर डिफरेंसेस मौजूद नहीं हैं, तो ऐसी स्पीशीज को हम मोनोटिपिक स्पीशीज कहते हैं।